अबिलाशी शर्मा इक वरी फिर्ट ओडिनाल अकाउंटन सी दा बड़ा इंपोर्टन टॉपिक मैं शेर करने जारें आवाउट डैप्रीशेशन आज देस टॉपिक देवीच असी गल करांगे डैप्रीशेशन दियां उन्ना प्रेक्टिकल प्रावलों से बारे जिथे मोर द वन फिक्स असेट इन वालोवां दियाने लेट स्मुवएड विद मी तो डिसकस तूदेश कॉंटेंट सीक अलर्ट ए सारें देली त्यान रखो सीधा वीडियोन फुल स्क्रीन ओफ यूर दिवाइस और कंप्लीट तिल एंड तो गत मैक्सिमम विद अन येरफॉन और हैद पूरी वीडियो देखो पूरा कंटेंट जानन देली कोई भी हिस्सा ना चटो अधे इस दिन आल जरूर ये फुल सक्रीन करके देखो अपने दिवाइस दी जड़ा भी तुसी यूज कर रहे हूं इस वीडियोनु हैड़फोन जा इयरफोन यूज करके सुनोगे ता बैट बेदे विच कॉंटेंट नूँ पास अब गो एक तोडली जुरूरी जानकारी वट इस देप्रिशेशन वट आर दा मैथर्स ऑफ देप्रिशेशन नुमेरिकल और प्रेक्टिकल प्रॉलम्स विद वन फिक्स असे एड़े सारे क्वेस्टेंस ने स्टाइब दी वी वीडियो है ऐई 31 चैनल दे होते तुसी ति देप्रिशेशन कहिंए होदे मैथर्स की ही इने डिटेल दे विच ते हर इस डिप्रिशेशन की में करनी है ते फिक्स आश्यर जर्ज एक होवे उदे नाल नुमेरिकल प्रॉलम की में स्वालव करनी आने तुसी उड़े वि एक प्रेक्टिकल प्रावलम विद दिमिशिंग वैल्यू मैथर्ड और रिटन दाउन वैल्यू मैथर्ड वन मोर दन वन मोर दन वन असर्ट्स आर इनवाग्ट क्योंकि depreciation देटे बेसिकली starting दे बीच methods करदेने students इक है a straight line method दूसरा है diminishing value method और written down value method अज इसले बीच आसी diminishing value method और written down value method देना लेटर numerical problem नों स्वालव कराँगे आए पहला जान देया लिए e here brief introduction देखने diminishing value method और written down value method की है In diminishing balance method, depreciation is calculated on book value of the assets at the start of any year with the fixed percentage, instead of principal amount. In this, the percentage is same, but depreciation amount gradually decreases as it is done on the book value and the book value assets goes on decrease. I will try to do this. अगले साल दे शुरूच जो हो कटी होई वैल्यू है उस दे ऊपर फिर ओहो ही फिक्स परसेंट इस डेप्रिशेशन फिर कैलकुलेट कीती जान दी है डेप्रिशेशन चार्ज करनतों बाद फिक्स असेट दी बुक वैल्यू फिर कट जान दी है ते फिर नमा साल जो आवे फिर उस कटे होई मुल्दे उपर फिर ओही फिक्स परसेंट दस पंदरा परसेंट जो भी दित्ती भी होवे ओ डेप्रिशेशन कैलकुलेट कीती जान द परसेंटेज फिक्स रहन दी है पर ओहो हर साल कटे होई वैल्यू दे हुथते फिक्स परसेंटेज क्टी चालकुलेट कीती जान दी है इस करके लगा तार इगल सोचन दी जरूरत है बुक वैल्यू भी खट दी है किसे भी एसर दिते जो चार्ज कर दें ते डेप्रिशेश दे विचे भी ग्रेजुली डिक्रीज आन्द है उस एस्ट दे होते बट परसेंटेज सेम रहन दी है डेप्रिशेशन चार्ज करन्दा जड़ा फॉर्मूला है ओ देखो तोड़े सामने दीता है डेप्रिशेशन इस इकोल टू बुक वैल्यू ओफ एस्ट दा बिग्निंग ओफ एनी यर त्यान रखो हर साल दी में घल कर रहे हैं यहनी की पहले ही साल हर साल दे शुरू देविच उस एस्ट दी बुक वैल्यू की सी ओदे उपर मल्टिप्राइड वाई परसेंटेज ओफ डेप्रिशेशन डिवाइड़ वाई हंडड़ जिनने परसेंट देती होवे हो कल्कुलेट कर लो इस ट्रंग देनल डेप्रिशेशन कल्कुलेट हों दिया डिमिनीशिंग वैल्यू मैथर्स आओ थोड़ा आगे वादी जर्नल ए तो इसन डी सटाइट इट और उसमींटा होदेट हो घॉटत होगी जो मिशॉन्टा सीटट होगी वाई डेप्रिशेंट्री ढूाई है और वजिगे वीडेवी 02टिवरियू रियू रही है ता मेंकिनी नेचर्ली फेटविकती अटंशिंगें उस्तों बाद हर सल जी निवी depreciation चार्ज होंदी है, वो profit and loss account नो transfer हो जान दी है, because it is loss, profit and loss account debit to depreciation, एदेना जड़ा depreciation account अपने अब close हो जान दे है, क्योंकि depreciation एक वारी debit होया है, then same amount देना credit, then it's okay, इस्तों इलावा, जे कर कोई assets बेची जावे किसे साल, ता उस साल की होएगा दो case हो सकते नहीं जाता, profit हो सकते हैं, उन्हों वे चंते हैं, loss दी position भी हो सकती है, मन लो, loss होया, assets sale करती, bank account debit, profit and loss account debit to assets, because assets is going out, asset credit होगी, जिनना bank दे वीचे पैसा मिल गया, then it's debited, जे loss होया था profit and loss account debit होएगा, सानों nominal account जो पता है, all losses are going to be debited, जे कर assets sale करनते profit होए, then bank account debit to assets account to profit and loss account, एजनलाइस पोजिशन हों दी है, एसी रिवीजन उस मैथर्ड दी, डिमिनिशिंग वैल्यू मैथर्ड और रिटन डाउन वैल्यू मैथर्ड आउन अपने अमेरिकल प्राउलम गाल कर दे हैं, एक जनवरी 2018 तो question शुरू है है, और 1st जनवरी 2018, महेश और सं and spend 4000 on its installation, मेश और संज ने 36,000 दी मिशनरी परचेज किती, एक जनवरी 2018 नो, date, amount, हर चीज बड़ी important है, तो 4000 पर उसने इंस्टालेशन दे होते हैं, लगाते होनों लगान दे होते हैं, तो उनों सारे नो बता होना चीन दे है, किसे भी मिशिन नों इंस्टालेशन दा, चार जी जड़ा, मिशीन दी कोस्ता हिस्सा ही बन जनना है, इस करके देखा है, जावे मिशिनरी किने दी बन गी, छती ते चार, चाली हजार दी, on 1st July 2018, same year, another मिशिनरी कोस्टिंग रूपीज 20,000 वार परचेज, एक होर मिशिनरी खरीद ली 20,000, दो मिशिना हो गी होना, on 1st July 2020, 1st मिशिनरी वास सोल्ड, for 12,000, 2020, उनीच कुछ भी नहीं किता, 2020 की हो है, जड़ी पहली मिशिनरी ये परचेज किती सी, 40,000 जी दी कोस्ट बन दी सी, वो 12,000 से वेच ती, and परचेज वन ओर मिशिनरी, for रूपीज 64,000 वान दा, same date, same date नूँ चोहट हजार दी 3rd मिशिनरी को पर करीजली, depreciation दा परसीजर किया, depreciation is provided annually on 31st December, हर साली 31st December नो depreciation चार्ज करनी है, add the rate of 10% पर एनम, on return down value method, for 3 years, 3 साल अनली ऐसी depreciation चार्ज करनी है, 10% पर एनम दे साव देनाल, 3 साल अनली ऐसी एकाउंट त्यार करांगे, इस method, इस question दे accordingly, जी में दी जरूरत है, question नों दिम जी में तो नों पता ही होएगा, line किसी ओन फॉरस जन्वरी, 2018 मेहिशन संस परचेज आ मिशिनरी ओव 36,000 एन्ड स्पेंट 4,000 रेने इस इंस्टालेशन, मैं तोड़ी सुविदा देली, उपर दुवारा ओ लाइना लिखिया ने, ताकि समझेंच असानी रहे, सब तो पहला आओ ही मिशिनरी अगाउंट एवी टू बैंक, मिशिनरी परचेज कर ली, टू बैंक अकाउंट, इक गल क्यान रोखो, ए गल आम तो उरते बुक्स दे वीच नहीं, हुंदी तोड़ी सुविदा ले, मैं दसा, कि जेकर तुसी इस तरह करोगे, ता रिटन डाउन वैलियो म कोई भी मैथड़ों में बड़ा असान रहेगा, मिशिनरी नो या फिक्स एसस नो कोई पहचान दे लो, मालो पहली मिशिनरी सी नाल में, एम वान लिखता, तू बैंक अकाउंट, अगे नेक्स्ट चार हजार हो दे इंस्टालेशन दे खर्च हो है, इंस्टालेशन, मिशिन मिशिनरी कोस्टिंग रूपीज 20,000 वास पर से, कोर मिशिनरी पर से इस का लिए, मिशिनरी काउंट डेवी तो बैंक, फर्स जुलाई नो 20,000 दे, दो मिशिन ना हो गया होंते आन रखो, 31 संबन हों डेप्रिशेशन करनी है, होर इस साल कुछ नहीं होया, कुछ नहीं दिता मिशिनरी मिशिनरी काउंट क्रेडिट हो रहा है, तक क्रेडिट साइट थे भाई डेप्रिशेशन, कोशिच करो डेप्रिशेशन अलग लग दिखाओ, सानू बहुत सारे वर्किंग नोट नहीं बना नहीं पैना के बच जांगे असी, तो बहुत इजी हो जेगा हार इक जन्वरी नोग खरिदी के सी, पूरा साल साटे कोल रही, ता चार हजार पूरे साल दी डेप्रिशेशन अलगी, दस बटा सो करते हैं, जो तो परसेंटेस काटते हैं, उस तो बाद दूसरी मिशिनरी, वी हजार दी परसेज कीती है, बाट फस्स जुलाई नो, ये ता मल फस्स जुलाई टू 31 संबर 6 मिन ने वो बिजनस रही, ता 6 मिन दी डेप्रिशेशन आएगी, हाफ येर दी, फिर उदी डेप्रिशेशन कैलकुलेट करनी, एम टू दी, 20,000 ते 10 परसेंट, 4-6 मंथ, 6 मिन दा कि मैं करते हैं, हुझने मल्टिप्लाइड वाई 6, डिवाइड 12, 12, 6 मिन दा आजेगा, हजार आगया, क्योंकि पूरे साल दा 2000 बन रहे, 10 परसेंट कर रहे हैं, ता 6 मिन दा एक हजार, टोटल डेप्रिशेशन की नहीं होगी, 5000, 4000 प्लस, 1000, 5000, क्लियर, इस तो बाद, असी मिशिनरी काउंट दा बैलन्स कर दांगे, बड़ा असान काम है, डेबिट साइड दा टोटल किता, 60,000, क्रेडिट साइड दा टोटल भी असी 60,000 करके बैलन्स, अपने आप देखो, जो इस 65,000 के 55,000 आगे, बड़ ए कोई अच्छा मैथर नहीं है, इस तरह बैलन्स करना, बैटर वे की हुन्द है, इस तरह लिखो, ए तोड़ेली, फिर मै कर रहे हैं, सुविदा जनकरेगा, असी देखिए, साइडी मिशिनरी दे अड़र दा बैलन्स की सी, पहली मिशिनरी M1, ओधी वेल्यू चाली हिजार सी कोस्ट, चार हजार असी ओधी डेप्रिशेशन शो किती है, आओ देखो, उपर कैल्कुलेट कीती भी है, ताँ ओधी वेल्यू साल दे अंच, 36,000 रहागी, दूसरी मिशिनरी 20,000 दे सी, ओधे ते हजार दी डेप्रिशेशन शो होई है, आसी कैल्कुलेट कीती सी M2 ते, ताँ ओधी वेल्यू साल दे अंच, जड़ी बुक वेल्यू दे मैंगल कर रहा है, यो कटके किनी रहागी, 19,000, किताब जोदी कीमत कट गी हुन, डेप्रिशेशन दे कारण जिन्हों सी बुक वेल्यू गया है, इस तो बाद असी इस बैलंस नो ब्रोट डाउन कर लेना है, क्योंकि दूसरा साल शुरू हो गया, आम लेजर अकाउंट दे विच सेम चीज हों दी है, तो बैलंस ब्रोट डाउन, अगे ले अंदा गया, सेम बैलंस, किन्ना बैलंस सी मिशिनरी दा 55,000, M1 दा 36,000 सी, M2 दा 19,000 सी, तो टोटल किन्ना हो गया, 55,000, क्लियर हो गया, आओ अगे बादे है, यह हजे continue है, क्वेशन, आओ पाइक औरी क्वेशन फिर बढ़िए, अगे की सी, उस तो बाद मिशिनर 2020, मैं उपर दोटे वास ते एक हाईलाइट कीता है, कि उन्नी कोई चेंज नहीं होया, सो अली डैप्रीशेशन दिखा मागे किता बाद, आओ दिखाईए हूं डैप्रीशेशन, क्यों है की, dear student, त्यान रुखो है, रिटन डाउन वैल्यू मैथड है, असी मशिना दे कटे ह देखा हूं देखा हमागे उन्नी बुक के वैल्यू काट गी, फर सीजर हो ही है, डैप्रीशेशन अकाउंट डैबी टु मिशिनरी, मिशिनरी क्रेडिट हो रही है था, क्रेडिट साइट थे, बाई डैप्रीशेशन, साल दे एंड जे हमेशा डैप्रीशेशन दिखा रहे ह हैं, 2019 स्टार्ज किनी वैल्यू सी चत्ती हजार, चत्ती हजार ते दास परसेंट, पूरा साल मशिन साड़े कोल रही, चत्ती सो बन की डैप्रीशेशन 3,600, एम टूजडी सेक्ड मेशिन सी उन्नी हजार हो दी वैल्यू रहे गी सी, उन्नी हजार ते दास परसेंट किनी होग उन्नी सो, टोटल डैप्रीशेशन जोड की ता टोटल डैप्रीशेशन आगी 5,500, पहला डैप्रीशेशन 5,000 सी टोटल, दूसरे साल के नहीं होगी 5,500, ओके, हुन फिर ना दे बैलन्स कैलकुलेट कीते, क्योंकि कांटिनूली यसी साल दे एंड नो क्लोज करने अगले साल जान है, बाइ बैलन्स कैरी डाउन, एक टांगता हो ही है, डैविट टे क्रेडिट साइट दोनों साइडा टोटल कीता, एदे वीचे जो दो माइनस कीता, 55,500, तो अब बैलन्स आगया 9,500, बट इस नोट गुड मैथर बैटर वे की हुन दै, M1 ते M2 दा अलग-लग वैल्य काड़ लो, बैलन्स, ता इदर लो, क्रोस चेकिंग भी हो जान दिया, कि साड़ा ए वाला बैलन्स ते जो एक्ट्वल बैलन्स आ रहे है, वो मिल रहे नहीं, सब दो बैला देखो, मिशिनरी दी M1 दी वैल्यू छती हजार सी, साल दे शूरूच, बुक वैल्यू, ओधे दे डैप्रिशिशना सी, इस साल 31.936 माइनस करती विच हो, क्योंकि ओधी बुक वैल्यू कट गी 32,400 रहेगी, दूसरी है, M2 ओधी साल दे स्टार्टिंग दे विच, 19,000 वैल्यू सी, डैप्रिशिशन 1900 माइनस केती हो, दी बुक वैल्यू 17,100 रहेगी, तब दोना दा टोटल क किता, 19,500, देखो, क्रोस चेकिंग भी हो गया, दोनों साइडा टोटल मिल जेगा हूं, डैट इस दा बेस्ट वे, अगे वादे हैं, दोजार वी देवी चासी की किता, ओ बैलंस फिर अगे ब्रॉट डाउन कर ले, तीसरा साल, जन्वरी फर्स टू बैलंस ब्रॉट डाउन M1 दी वैल्यू बती जार चार सो सी, डैप्रीशेशन कटा अंतो बाते M2 दी सारा हजार इकसो, साढ़े कोल साल दे शुरूच उननजा हजार पांसो दी मिशीन दी वैल्यू सी, एब मिशिनरी अकाउंट कांटीन्यू है, पेज पर गया जाओ से तरह तुसी कांटीन्यू कर सादियों, if you have space on your notebook, उस्तों बाद, हुन अगे question नो पढ़िये, on 1st July 2020, 1st machinery was sold for Rs. 12,000, ए लाइन सी question दे विच, 21 July 2000 वी नो पहली machinery जड़ी खरीदी सी, 12,000 से बेच ती, buy bank, 1st July नो, क्योंकि bank account आवे टो machinery, machinery sale कीती है, buy bank, 12,000, बट हुने इती decide करना जरूरी है, कि profit हो है या loss, ताहीं सी entry पास अगे profit दा loss वाली, आओ इदे ली working note बनाके अपन क्लियर कर दे, working note देखो, value of M1 on 1st January 2020, 32,400, M1 दी value साल दे शुरू चासी देखी है, 32,400 है, 22,000, depreciation calculate किती, क्योंकि 6 मिने ताओ machinery business रही है, ना, 1st July नो, वेची है, 6 मिने अदी depreciation कर दो, 3400 दास परसेंट, ताओ होगी, 1600 वी, 1620 depreciation रहागी, देखोर, value on 17vv, मतलब, 1 July 2020, M1 दी मशीन वेची है, अओ धी value 3700 C बन दे से, लॉस हो गया हुन लॉस दी एंट्री में तो नो कीफ़ आइसी याद करो बैंक अकाउंट डैबिट क्योंकि पैसे आ रहे ने किने 12,000 बैंक अकाउंट डैबिट प्रॉफिट एंट लोस अकाउंट डैबिट ऐंवन सोल्ड बैंक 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 रॉफिट याई सेंट वहाँट वी खुशन डैबिट उस तो बाहस स्टुडेंट अग्गे गल कर दें सालदे एंड दे बीच एड़ी इस तो इलावा इक चीज होर भी है same date नो उपर question दे एक line होर वी सी नाल पड़ो and purchased one more machine for 64,000 on same date एक कुज लाई नो ने एक machine होर purchase कर ली to bank account M3 purchased 64,000 दी machine नो ने purchase कीती उन साल दा end आगया by depreciation असी उन depreciation शो करनी है ती no machine ना दी जड़ी पहली machine सी M1 ओधी depreciation असी calculate वी किती सी working notes ते तुसी दवारा देखो क्योंकि ओधी value साल दे शुरूच book value 32,400 सी उस्ते 10% for 6 months 6 मिन्या दे रही साठे कोल क्योंकि जोलाई नो शेल करती सी 1,600 वी रुपे आई सी M2 ओधी साल दे स्टार्टिंग देश वैल्यू स्तारह जार एक सो सी उस्ते 10% calculate किता 1,710 रुपीज आगी M3 जड़ी नमी परसेज किती है इस साल 2020 64,000 दी उस्ते 10% depreciation calculate किती but for 6 months 6 मिन्या दी calculate करनी है त्यान रख्यों not for 2 months 6 months क्योंकि 1 जुलाई नो परसेज किती है ताहों दी जो तो calculation किती था 3,200 आगी 3,200 total depreciation इस साल किन्य बानगी 6,530 तीनना दा जोड उस्तों बाद असी साल दे अंट चे balance भी कर लिया M1 ता साथे को जा चुकी है because it was sold देज चुके सी उन बिजनस चे दो मिशिना रही है M2 ते M3 M2 दी value किनी रही साल दी starting किन्य सी देखो M2 दी value उपर दिखाई विया 1st जनवरी नू balance 7,100 उस्ते आसी depreciation किनी शोग किती है देखो उपर M2 दे उते 1,710 ओ माइनस करती उनो दी book value किनी रही साल दे 15,390 M3 मतलो तीसरी मशिन 64,000 दी purchase किती सी 1st July उस्ते depreciation किनी शोग किती है 60,200 माइनस करती 60,800 साटे को लो दी value रहागी book value उन साटे को साल दे और टोटल मशिनरी काउंट दे वीच मशिना दा balance किना बन गया 76,192 76,190 तो उसी वैसे भी balance करके देखो debit side दा total करके इना ही आएगा ते आपने आप total कर लो balance कर दन तो बाद total कर लो तो उसी देखो दोनों side total मिलने चाहिने ने हाराला ची फिर साथ नूँ पता लाग देगा साटा question ठीक है असी किते गलती नहीं कर रे clear student हुन इक गल होड मैं तो उन्हों देजा कुछ books देविचे जड़ी depreciation है regarding confusion present है पर मैं तो उन्हों clear कर दा ओ भी ठीक है जो उसी हुन कीत है जो तो एक जुलाई नों machinery परचे असी sale करती सी जड़ी first machinery ओधे वर है ते आननाल सोचो इकल कि ओधी depreciation नों भी असी इत्थी दिखा सकदे इसी नाल दिनार first जुलाई नों क्यों machinery जा जो किए बाइड़ी शेशन अकाउंट एवी गलत नहीं है बिल्कुल कि एक परसीजरा की साल दे अंड़ी टोटल डैप्रीशेशन दिखा दो एक परसीजरा ऐसी बाइड़ीशेशन जे दिए दी डैप्रीशेशन सी चेमिन आदी परसी इत्ती शोग करतें दे 1620 गलिक को इसी ते बाकी जड़ी यहां दो मिशिना बिजनस से रह गी यहां ओधी डैप्रीशेशन बाइड़ीशेशन दुबारा फिर ओही एंट्री पाई M2 ते M3 दे ओसी तरह डैप्रीशेशन करती यह लाग दिखा दे बट टोटल डैप् इस तरह कर सकते हैं फाइनली स्टूडेंट्स रोटे सामने कुष्ण जड़ा रूप है इस तरह आजएगा कुष्ण दा मतलब जदो अधा सुलूशन कर रहे हैं कले मिशिनरी काउंट दा रूप ए पहला दो साल दी साथे को मिशिनरी काउंट हो गया उस्तों इलावा कई आज पर इक कुष्ण दे विच्चे हो हो कहां दर डर अप्रीशेशन अगाउंट दा इस ने इक्टा मिशिनरी देवेली उकूर्टी जारा गिए दिए देप्रीशेशन चाप डवीटो मिशिनरी ते जिननी डेपरीशेशन इन प्रॉपिट एंड लोस नो ट्रांस्पर हो यह एकत्ती दिसंबर दो जारा पहले साल दी डैप्रीशेशन है सारी डैप्रीशेशन ने इकत्ती दिसंबर नुँँ प्रॉफिट अंड लोस नो ट्रांसफर करती पांचे सार हुँन सोचो इदा टोटल जा बैलन्स कटन दी जुरूरत नी क्योंकि दोनों साइट दे पांच प्रॉफिट अंड लोस नो ट्रांसफर करती थी तोटल डैप्रीशेशन एंड नियों बनेंगी शेजर पंसो थी सारी डैप्रीशेशन सी प्रॉफिट अंड लोग नो ट्रांसफर कर देनिया बाई प्रोस्टेंट रोल से काम एक कम्प्लीट तोड़े सामने क्वेश्चन हो गया हुँँ I think the whole concept is quite clear अजसी diminishing value method या written down value method देना लिक complete numerical problem की तिया depreciation दी जेकर depreciation दे regarding starting दे वीच कुछ problems ने कोई concept clear नी तुसी इस तो पहला वाली वीडियो जुरूर देखो ते आन्वाल ये वीडियो भी देखो जिते होर सारे methods ने इस तो इलावा इस चैनल ते economics, commerce ते बहुत सारे अलग लग subjects, accountants इस इन और related बहुत सारी याँ वीडियो ने उन्हानों वी देखते रो, बहुत सारी याँ वीडियो हो रा नहीं हैं उन्हान दा विंसे सार करो, thank you very much